दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने ही channel the DM of villege पर। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कौन सा फार्म भरने पर सरकार से मिलता है पक्का मकान। जी हाँ, कौन सी योजना है जिसमें फार्म भरने पे सरकार से पक्का मकान मिलता है, आज की वीडियो में पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों, अगर आपका मकान नहीं है, मकान टूटा फूटा है, किराए पे रहते हैं, मिट्टी का है, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि आपकी कमेंट मोदी जी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएगी और आपको मिलेगा पक्का मकान। कैसे मिलता है मकान, पूरी जानकारी देंगे आज की वीडियो में। इससे पहले वीडियो में जानकारी दी जाए, नीचे लाल कलर में लिख के आता होगा सब्सक्राइब। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का घंटा ज़रूर दबा दें ताकि आप देख सकें आने वाली कल की वीडियो सबसे पहले। दोस्तों, अगर आपको मोदी सरकार से मकान चाहिए तो आपको प्रधानमंत्री आवास योजना में फार्म भरना पड़ेगा। दोस्तों ध्यान रहे, प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना में जब तक आप फार्म नहीं भरेंगे तब तक आपको मकान नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना में कौन-कौन फार्म भर सकता है? दोस्तों, अगर आपका मकान मिट्टी का है, आपके पास मकान ही नहीं है, या आपका मकान टूटा फूटा है, या आप मजदूर हैं, या आप किराए पे रहते हैं, आपके पास ज़मीन बिल्कुल नहीं है, आप मजदूरी करते हैं, आप झोपड़ी में रहते हैं, तो आप प्रधानमंत्री आवास योजना में फार्म भर सकते हैं। जब तक आप प्रधानमंत्री आवास योजना में फार्म नहीं भरेंगे तब तक आपको मोदी सरकार से मकान नहीं मिलेगा। तो आज ही प्रधानमंत्री आवास योजना में फार्म भर दीजिए। मोदी जी का कहना है सभी गरीब को, सभी मजदूरों को पक्का मकान मिलेगा, मकान भी मिलेगा, शौचालय भी मिलेगा, गैस चूल्हा, गैस सिलेंडर भी मिलेगा, साथ में सिलेंडर भी मिलेगा। पहले सिर्फ मकान मिलता था, लेकिन अब मकान के साथ शौचालय, गैस सिलेंडर, लाइट भी मिलेगी।
तो दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना में फार्म भरें। प्रधानमंत्री आवास योजना में आज ही फार्म भरें अगर आपको मकान की ज़रूरत है तो। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट करके ज़रूर बताइए क्या आपको मकान चाहिए या नहीं चाहिए। आपकी कमेंट मोदी जी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएगी और आपको पूरी मदद की जाएगी। तो दोस्तों, आपने हमें कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।